Hello everyone, welcome you all to the NET Pharma. So काफ़ी लॉन्ग टाइम के बाद अब हम दूसरी वीडियोस आपके सामने यहाँ पर डाल रहे हैं, जिसमें आप अब चेक करने वाले हो what is the drug dosage forms, यानी कि हम जितने भी ड्रग्स देते हैं वो हम किसी न किसी फॉर्म में देते हैं, उन्हीं के बारे में आज हम NET PHARMA के थ्रू पढ़ेंगे। सो, सबसे पहला हमारा इसमें आता है what are the types of the dosage forms. उससे पहले हम जान लेते हैं कि Dosage Forms का मतलब क्या है। सी, यहाँ पर आप स्पेसिफिकली देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर डिफाइन किया हुआ है कि what do you mean by the dosage forms. So dosage forms are the means by which drug molecules are delivered to the site of action within the body. यानी कि ये ऐसी फॉर्म होती है जिसके द्वारा हम किसी भी ड्रग मॉलिक्यूल को, यानी कि किसी भी एक्टिव इंग्रेडिएंट को उसकी पर्टिकुलर साइट तक पहुंचाते हैं जहां उसे काम करना है, जहां उसे अपना पर्टिकुलरली एक्शन देना है, उसको हम बोलते हैं साइट ऑफ एक्शन। और उस पर्टिकुलर ड्रग को या एक्टिव मॉलिक्यूल को हम बोलते हैं ड्रग मॉलिक्यूल। सो यहाँ पर दूसरी बात आती है कि what is the need for the dosage form, कि Dosage Form की बेसिकली नीड क्या है, क्यों हम Dosage Forms को बिल्डअप करते हैं। सो यहाँ पे हम पहला हमारे पास जो सबसे मेन यहाँ पे क्राइटेरिया आता है वो आता है that is accurate dose, यानी कि हमें एक पर्टिकुलर इंसान को एक पर्टिकुलर अमाउंट ऑफ डोज देनी है। ये जैसे कि सपोज अगर मुझे 500 M G, if in case अगर मुझे किसी पर्सन को 500 एम जी देनी है तो मैं उसे किस फॉर्म में दूँ, सस्पेंशन के फॉर्म में दूँ, टैबलेट के फॉर्म में दूँ, कि कैसे दूँ। तो इस 500 एम जी को हम बोलेंगे डोज जो हमें उसको देनी है। और एक्यूरेट का मतलब है प्रॉपर, यानी कि 500 एम जी उसके स्टमक पे या फिर उस साइट ऑफ एक्शन पे पहुँचे, that is known as accurate, बिल्कुल एक्यूरेट पहुँचे, ये हमें यहाँ पर जस्टिफाई करना है। सो, यहाँ पे दस, दूसरी मेन चीज़ आती है कि protection, that is example like coating of tablets और सील्ड एम्प्यूल्स। तो इसमें Dosage Forms हम क्यों बनाते हैं कि अगर हम किसी भी पर्टिकुलर इंसान को एक पर्टिकुलर जो ड्रग मॉलिक्यूल है वो दे रहे हैं और अगर हम ऐसे ही पाउडर उठाकर उसको दे दें या दूध में मिलाकर पिला दें तो वो प्रॉपरली एक्शन नहीं करेगी जब तक आप उसकी एक फॉर्म नहीं बनाओगे। सपोज इन द केस अगर आपके पास कोई भी एक लिक्विड मॉलिक्यूल लिक्विड है और उसके अंदर आपने ड्रग मॉलिक्यूल को ऐसे ही मिक्सअप करके उसको पिला दिया, उसको हम एक Dosage Form नहीं कहेंगे जब तक हमारे पास एक प्रॉपर वहाँ पर एक्यूरेट डोज मौजूद ना हो। तो उस केस को हम क्या कहेंगे कि जब हम लोगों ने टैबलेट बनाते हैं तो हम, आपने सबने देखा होगा कि वहाँ पर एक डोज मेंशनड होती है कि ये जो टैबलेट है वो 200 हंड्रेड की है या 500 mg की है। सो ये जो 500 mg है ये यहाँ पे एक्यूरेट डोज मेंशन हुई है और इस टैबलेट को हम बोलेंगे Dosage Form, यानी कि डोज देने की फॉर्म, किस फॉर्म के थ्रू हम डोज दे रहे हैं वो हो गई टैबलेट। और इसको हम प्रोटेक्ट भी करते हैं Dosage Form बनाने के थ्रू। उसमें हम क्या करते हैं कि किसी भी टैबलेट को हम कोट करवा देते हैं एक पॉलीमर से, ताकि जैसे भी हमें उसका एक्शन चाहिए वो वैसे ही एक्शन वहाँ पर प्रोड्यूस हो। कैसे एक्शन चाहिए हमें? सपोज इन द केस कुछ ड्रग्स ऐसी होती हैं जिनको हम अगर टैबलेट के फॉर्म में देते हैं तो वो स्टमक में जाके अल्सरेशन कॉज करती हैं। सो, अगर वो अल्सरेशन कॉज करेंगी तो वो इफ़ेक्ट ना देकर हो सकता है कि साइड इफ़ेक्ट प्रोड्यूस कर जाएँ। सो, उस केस में हम उस टैबलेट को एक कोटिंग करा देते हैं, that is known as enteric coating. और एंटेरिक कोटिंग कराते ही वो स्टमक जो भी वो ड्रग होगा या जो भी वो Dosage Form होगी वो स्टमक में नहीं घुलेगी। वो कहाँ जाकर खुलती है? Directly to the intestine. So intestine में जाकर वो खुलती है और जिसकी वजह से क्या होता है, जो अल्सर कॉज हो रहा था, जो स्टमक में जाने पर अल्सर कॉज हो रहा था, अल्सरेशन, वो टोटली कैंसिल आउट हो जाता है। सो ये हो गया आपका protection by the coated tablets. So secondly यहाँ पर है सील्ड एम्प्यूल्स, यानी कि जो भी एम्प्यूल्स यहाँ पर हैं उनको अगर हम सील्ड फॉर्म में दे रहे हैं एज अ Dosage Form, तो उससे क्या हो रहा है, उन पर्टिकुलर का, उस पर्टिकुलर से क्या हो रहा है कि सील्ड फॉर्म में जब आप एम्प्यूल्स वहाँ पर दे रहे हो तो उससे क्या हो रही है कि जो भी आपका मॉइस्चर हो सकता था उस एम्प्यूल्स में जाने के बाद जो आपकी ड्रग को डिस्ट्रॉय कर सकते थे या डिग्रेड कर सकते थे, वो चीज़ सारी कैंसिल आउट हो जाती है, क्योंकि हमने क्या किया है, जो भी एम्प्यूल की बॉटल है उसको हमने सील्ड कर लिया है। और जब ये सील्ड हो जाती हैं या सील बंद हो जाती हैं तो उससे क्या होता है कि आपकी जो भी ड्रग उसके अंदर मौजूद है वो प्रोटेक्ट हो जाती है। So protect from gastric juice. See, जैसे मैंने अभी बताया कि अगर आप कोई भी ऐसी ड्रग दे रहे हो जो पर्टिकुलर गैस्ट्रिक एनवायरनमेंट में जाने के बाद डिग्रेड हो जाती है, तो उस केस में हम उसको कोटिंग के थ्रू प्रिवेंट कर रहे हैं या प्रोटेक्ट कर रहे हैं from the gastric juice. Masking the taste and odour. See, ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि हम कोई भी अगर टैबलेट कैप्सूल वगैरह बना रहे हैं तो उसका मेन मोटिव मोस्टली यही होता है कि जो भी जैसे बच्चे होते हैं, अगर वो कोई भी टैबलेट कैप्सूल की हम बात करें तो वो स्वेलो नहीं कर पाते हैं, तो उस केस में मेन रीज़न ये भी होता है कि उनको दवाई कड़वी लगती है, क्योंकि टैबलेट जब वो अपनी टंग पे रखेंगे तो उसमें कुछ कड़वाहट उनको महसूस होती है, जिस वजह से वो ईज़िली उसको स्वेलो नहीं करते हैं बच्चे बच्चे या कोई भी इंसान जिसको भी कड़वाहट पसंद ना हो।
तो उस केस में क्या होता है कि उसकी टेस्ट मास्क करने के लिए किसी भी टैबलेट को हम कोटिंग कर देते हैं शुगर कोटिंग के थ्रू। तो शुगर कोटिंग करने से क्या होता है कि उस पर एक तरह से चीनी की परत चढ़ जाती है और वो जो ड्रग मॉलिक्यूल, जो ये अंदर का ड्रग मॉलिक्यूल था, जो कड़वा था, जो बिटर था, उसका पूरी तरह से टेस्ट मास्क हो जाता है, यानी कि हम उसे कवर कर देते हैं एक मीठे टेस्ट से। ऑर्डर, अगर किसी भी दवाई में सपोज़ यही कोई टैबलेट है जो बनने के बाद इसमें इसकी ड्रग जो है, इसके अंदर जो ड्रग है उसमें से बहुत अलग स्मेल आ रही है, अच्छी स्मेल नहीं है, प्लेजेंट नहीं है, तो उसमें हम जो कोटिंग कर सकते हैं वो कुछ ऐसे इंग्रेडिएंट्स ही कर सकते हैं जिसमें से एक प्लेजेंट स्मेल आए और पेशेंट कॉम्प्लियंस के लिए वो बहुत ईजी रहे, यानी कि पेशेंट उसको ईजिली ले सके। Now placement of drugs within body tissues, ऐसी बहुत सारी Dosage Forms होती हैं जो इसीलिए बनाई जाती हैं ताकि आप उन्हें बॉडी टिश्यूज़ में जाकर प्लेस कर सके। Suppose in the case if is the it is the skin of the hand, ठीक है, तो अगर ये आपके किसी हैंड की स्किन है तो हम यहाँ पर क्या कर सकते हैं कि एक इंसीजन करके, यानी कट लगाकर यहाँ की जो स्किन होती है उसको ऊपर उठाकर हम वहाँ पर एक बैंडेज टाइप जो हमने सभी ने सुना हुआ है उस तरह की एक चिप टाइप होती है जो बनाई जाती है by the nano particles and all. वो बहुत ही लंबा प्रोसेस है रिसर्चिंग के थ्रू। तो ये जो पैचेस बनते हैं, ये जो चिप्स बनती हैं, ये आप उस जो आपने ये स्किन हटाई है थोड़ी सी, उसके नीचे ये प्लेस कर दी जाती है और उसके बाद स्किन को दोबारा से कवर कर दिया जाता है। तो ये जो चिप्स होती हैं जब तक आप स्किन में, आपकी स्किन पे रहेगी, ये उसके एनवायरनमेंट या उसके मॉइस्चर के थ्रू अपना जो ड्रग इसके अंदर मौजूद है उसको वो रिलीज़ आउट करती रहती हैं उस मॉइस्चर में घुल के। तो इन्हीं को हम बोलते हैं what, placement of drugs within body tissues. So body tissues के अंदर या उनके अ, अंदर हम जब कोई भी तरह का प्लेसमेंट करते हैं किसी भी ड्रग का, तो उसको हम बोलेंगे पैचेस। तो पैचेस एक तरह के आपके Dosage Forms हो गए। Sustained release medications, so basically sustained release medications वो होती हैं जो लंबे टाइम तक असर करती हैं, यानी कि सस्टेन्ड जो हम वर्ड यहाँ पर सुन रहे हैं, एक पर्टिकुलर एक चार्ट होता है जो हम अलग से भी आपको समझाएँगे। उसमें क्या होता है कि तीन लेवल्स होते हैं। एक तो होता है मीडियम, वो मैं बहुत शॉर्ट में आपको बता रही हूँ, और एक तो होता है मिनिमम इफेक्टिव लेवल, जो ये वाला होता है जिसको हम इफेक्टिव लेवल बोलते हैं या कॉन्सेंट्रेशन बोलते हैं, और ये होता है मैक्सिमम इफेक्टिव। सो, और यहाँ पर हो जाता है आपका टॉक्सिक लेवल। तो यानी कि कोई भी दवाई जब आप दे रहे हो तो उसका काम क्या होता है, अगर वो पर्टिकुलरली यहाँ ज़ीरो से स्टार्ट होगी और धीरे धीरे घुलकर अपना इफेक्ट देगी और वो एक टाइम पे आकर आपकी एग्जिट आउट हो जाएगी। सो, इस चीज़ का हम लोगों को ध्यान देना होता है कि कोई भी दवाई एक तो टॉक्सिक लेवल के पार ना जाए। सो, इस केस में क्या होता है कि हम उसे सिर्फ मैक्सिमम इफेक्टिव लेवल तक ही पहुंचाते हैं, उसको हम ऐसे बिल्डअप करते हैं। उससे क्या होगा कि उसका कम टाइम में, यानी कि कम टाइम में ज़्यादा इफेक्ट होगा और टॉक्सिक इफेक्ट वो प्रोड्यूस नहीं करेगी। सो, उस केस में सस्टेन्ड की बात आती है कि अगर कोई भी ड्रग, आप ऐसी कोई भी ड्रग दे रहे हो जो एक टाइम पे जाकर अपना असर करके और फिर एग्जिट आउट हो जाती है, सपोज इन द केस दो घंटे में उसने अपना असर किया और वो तीसरे घंटे बाहर निकल गई, तो उस तीसरे घंटे के बाद आपको चौथे घंटे फिर से एक दवाई लेनी पड़ेगी फॉर द एक्शन. तो उसको बचाने के लिए, उस चीज़ को कवर अप करने के लिए अब ऐसी दवाइयाँ बिल्डअप हो गई हैं जिसमें बेसिकली आप क्या करते हो कि वो दवाई एक बार अगर रिलीज़ आउट हुई आपकी बॉडी में और उसने अपना इफ़ेक्ट करना प्रोड्यूस यहाँ पे स्टार्ट किया, तो वो एक ही दवाई काफ़ी टाइम तक अपना इफ़ेक्ट प्रोड्यूस करती रहती है या सस्टेन्ड इफ़ेक्ट होता है उसका लंबे समय तक। क्योंकि कलर इसमें नहीं दिख रहा है तो मैं दूसरे कलर से बता देती हूँ। यहाँ पे ये इस तरह से एक पर्टिकुलर पीक आ जाती है कि यही एक दवाई, यही एक पर्टिकुलर अमाउंट पूरे छः, सात या आठ घंटे तक अपना असर दिखाती रहती है, तो उसको हम बोलेंगे सस्टेन्ड, यानी कि एक लंबे टाइम के लिए वही दवाई असर कर रही है। कंट्रोल्ड रिलीज मेडिकेशंस वो होती हैं जिसका हम रिलीज़ कंट्रोल करते हैं, यानी कि उसको किस पर्टिकुलर टाइम पर दवाई रिलीज़ करनी है, यानी उस Dosage Forms में से किस टाइम पर जाकर दवाई रिलीज़ होगी। So that is known as controlled release medication. जैसे मैंने अभी आपको बताया था कि अगर हम किसी भी एक टैबलेट पर या ड्रग के ऊपर हम अगर एंटेरिक कोटिंग कर रहे हैं तो हम उसका रिलीज़ कंट्रोल कर रहे हैं कि इसको स्टमक में जाकर नहीं घुलना है, इसको इंटेस्टाइन में ही जाकर घुलना है, तो ये कंट्रोल्ड हो गया, यानी हमने इसके घुलने पर या इसके रिलीज़ होने पर कंट्रोल कर लिया है कि तुझे स्टमक में नहीं घुलना है, तेरे को इंटेस्टाइन में घुलना है, तो हम कंट्रोल कर रहे हैं उसकी रिलीज़ को। Nextly optimal drug action. Optimal drug action is what कि एक पर्टिकुलर जो ड्रग आप दे रहे हो उसका एक ऑप्टिमल एक्शन हो, यानी कि उसको एक पर्टिकुलर एक्शन प्रोड्यूस ज़रूर करना है। तो ऐसे इसके लिए भी हम लोग बिल्डअप करते हैं dosage form. Suppose in the case हम पेरेंटल बनाते हैं तो उसमें क्या होता है, इमरजेंसी केसेस में हमें उसका सडनली एक्शन चाहिए तो उस केस में हम पेरेंटल बनाते हैं, क्योंकि वो डायरेक्टली कहाँ पहुँच जाते हैं आपकी ब्लड में, तो उसमें आपके पास इतना टाइम नहीं होता है कि आप उसको टैबलेट दो, उसके बाद वो आपके मतलब ए डी एम ई के थ्रू जाए, यानी कि एब्जॉर्प्शन, डिस्ट्रीब्यूशन, मेटाबॉलिज्म और फिर एक्सक्रीशन, तो इतना टाइम नहीं होता है इमरजेंसी कंडीशन में। तो उस केस में हम लोग पेरेंटरल्स प्रेफर करते हैं जिसमें वो डायरेक्टली इंजेक्शंस के थ्रू जाती हैं, तो उससे आपका जो टाइम पीरियड है वो बहुत शॉर्ट हो जाता है, वो जल्दी एक्शन करती हैं। Nextly insertion of drugs into body cavities, insertions की जाती हैं बॉडी कैविटीज़ के अंदर जिन Dosage Forms का, उनको हम दो तरह से बोलते हैं, रेक्टल और वेजाइनल। यानी वेजाइनल एरिया में जब कोई भी इंसर्शन होगा उसको वेजाइनल Dosage Form बोलेंगे, और जब रेक्टल एरिया में कोई भी इंसर्शन की जाएगी ड्रग या Dosage Form, उसको हम रेक्टल Dosage Form बोलेंगे। Nextly use of desired vehicle for insoluble drugs, यानी कि जो भी इंसॉल्युबल ड्रग्स होती हैं या फिर जो भी ड्रग्स इंसॉल्युबल होती हैं किसी भी एक पर्टिकुलर वाटर में, सॉल्वेंट में, तो उनके लिए हम कोई ना कोई डिज़ायर्ड व्हीकल देखते हैं। व्हीकल यहाँ पर हम बोलते हैं सॉल्वेंट को, जिसमें हम कोई भी दवाई घोल रहे हैं, या फिर जिस पर्टिकुलर व्हीकल में हम लोग उसको घोलकर कोई सॉल्यूशन, सस्पेंशन या इमल्शन बना रहे हैं। सो, ये सारी बातें थी about the types of Dosage Forms. अब नेक्स्टली हम यहाँ पर देखेंगे कि एक मेडिसिन और एक पर्टिकुलर Dosage Forms में क्या फ़र्क है। सो, देखिए, एक मेडिसिन क्या होती है, it is the active pharmaceutical ingredient, ठीक है, it is the active pharmaceutical ingredient, यानी कि ऐसा pharmaceutical इंग्रेडिएंट जो एक्टिव फॉर्म में होता है, जिसको अपना एक्शन प्रोड्यूस करना होता है, और उसके साथ हम एक्सिपिएंट्स यहाँ पर ऐड कर देते हैं। सी एक्सिपिएंट्स नॉर्मली क्या होते हैं आपके, आप एडिटिव्स कह लो इनको। सो एडिटिव्स क्या क्या हो सकते हैं आपके, कि आपने उसमें कलरिंग एजेंट डाल दिया, फ्लेवरिंग एजेंट, ग्लाइडेंट डाल दिया, बाइंडर डाल दिया, तो यही सब होते हैं आपके एक्सिपिएंट जो उसको जोड़ने का काम करते हैं। यानी कि अगर आपको कोई आटा गूंदना है तो उसके लिए आप खाली आटे को तो नहीं, आ, मतलब ऐसे आप आटे को तो नहीं गूंद सकते हो ना, उसमें आप पानी डालते हो या आप पर्टिकुलर मसाले डालते हो, तो ऐसे ही सेम फॉर्म में आटे को पानी की ज़रूरत होती है बाइंड होने के लिए। और ऐसे ही फॉर एग्जांपल अगर मैं आपको घर के ही किसी रिलेटेड बताऊँ तो उसमें क्या होता है कि आप सपोज़ घर पे कोई भी रेसिपी बना रहे हो तो उस केस में क्या होता है कि अगर हमें सपोज़ पकौड़े बनाने हैं तो क्या हम डायरेक्टली आलू को ऐसे ही घी में डाल देंगे? उसकी जगह पर हम क्या करते हैं, उन, उनको बाइंड करने के लिए हम आटे का यूज़ करते हैं। जैसे हमने बेसन यूज़ किया, पानी यूज़ किया, तो उसमें मेन जो है that is the vegetable, लेकिन हम उसमें जो आटा यूज़ कर रहे हैं वो हम एज अ बाइंडर यूज़ कर रहे हैं, पानी जो यूज़ कर रहे हैं एज अ व्हीकल यूज़ कर रहे हैं, तो वो सब हो जाएँगे आपके एक्सिपिएंट्स। तो किसी भी पर्टिकुलर ड्रग जो कि एक पाउडर्ड फॉर्म में है, जो एक पाउडर्ड फॉर्म में है, उसमें जब हम कोई भी बाइंडर यूज़ करते हैं, फिर उसके बाद उसमें हम पानी या व्हीकल यूज़ करते हैं, सब मिलाकर जो हमें एक डो मिलता है, एक हमें दवाई बनाने के लिए जो डो मिलता है, उसको हम पूरे को बाइंड मतलब पूरे को हम डो को क्या करते हैं, फिर उसके बाद कंप्रेस करते हैं, फिर टैबलेट्स बनती हैं या जो भी हमें बनाना है Dosage Form. तो यानी कि अगर हमें ओवरऑल कोई चीज़ कहनी हो तो एक्टिव pharmaceutical इंग्रेडिएंट के साथ जब एक्सिपिएंट्स यानी एडिटिव्स जुड़ते हैं तभी वो जाकर बनाते हैं एक मेडिसिन, यानी कि एक Dosage Form, जैसे कि आपकी टैबलेट हो गई, कैप्सूल हो गई या फिर सस्पेंशन, इमल्शन एक्सेट्रा। नेक्स्टली इसमें आता है आपका क्या, according to route of administration. तो रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग यानी कि कैसी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन है, रूट यानी कि किस रास्ते के थ्रू होकर आप उसको एडमिनिस्टर करवा रहे हो या आप किसी भी पेशेंट को दे रहे हो या वो दवाई को ले रहा है। जैसे कि अगर मैं कहूँ कि मुझे टैबलेट खानी है तो मैं माउथ के थ्रू उसको स्वेलो करूँगी, राइट। तो माउथ हमारा क्या हो गया, it is the oral Dosage Form, ठीक है। तो वो उसको हम बोलेंगे ओरल Dosage Form. नेक्स्टली उसके बाद अगर हम टॉपिकल की बात करें, wait a minute, okay, so यहाँ पर ओरल Dosage Form जो है उसको हम बोलेंगे which is related to mouth, okay. Now topical जो Dosage Forms हो गई वो हो गई आपकी स्किन वाली, जो हम एक्सटर्नली लगाते हैं, जो हम स्किन पे लगाते हैं उनको हम टॉपिकली बोलते हैं। ऑप्थेल्मिक हो गई आपकी आइस की, ऑप्थेल्मिक आपकी हो जाएँगी आइस से रिलेटेड, यानी जो भी हम आई ड्रॉप्स वगैरह यूज़ करते हैं। पेरेंटल हमें सबको पता है जो हम आईवी के थ्रू देते हैं, जो हम डायरेक्टली ब्लड में पहुंचवाते हैं इंजेक्शंस वाली, उनको हम बोलेंगे पेरेंटल। इनहेलेशन यानी कि जो आप इनहेल कर रहे हो, जो एरोसोल्स वगैरह होते हैं, ठीक है, जो अस्थमा पेशेंट्स जो होते हैं उनको दी जाती है। ऑटिक यानी कि जो ईयर्स के लिए होती है उसको हम ऑटिक बोलेंगे। रेक्टल जो रेक्टल एरिया के लिए होती है that is known as the rectal Dosage Form, जो सपोजिटरीज होती हैं, और वेजाइनल के लिए हम उनको वेजाइनल बोलेंगे। सो ओरल में बेसिकली यहाँ पर हम लोगों ने चार यहाँ पर लिखी हैं, that is a tablet, capsule, syrup and suspension. Tablet सभी को पता है एक तरह की यूनिट Dosage Form होती है। Capsule it is also a unit Dosage Form. Syrup जो होती है वो लिक्विड फॉर्म होती है, और सस्पेंशन जो होता है वो हम as a biphasic liquid Dosage Form बोलते हैं। टॉपिकली जो होती हैं उसमें ऑइंटमेंट्स आते हैं, जो आप क्रीम्स वगैरह, लोशन वगैरह जो आप अपनी स्किन पे लगाते हो वो सब आ जाएँगी। उसमें आपकी क्रीम हो गई, जेल हो गए, पेस्ट हो गए। सो ऑप्थेल्मिक में आई ड्रॉप्स आ जाती हैं। ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट्स जो आते हैं, जो विटामिन ई कैप्सूल्स टाइप आती हैं, उनको हम बेसिकली ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट्स टाइप बोलते हैं। उस तरह की जो सॉफ्ट जेल कैप्सूल्स में आते हैं वो ऑप्थेल्मिक ऑइंटमेंट्स होते हैं या जेल्स होते हैं। पेरेंट्रल्स में आपके बेसिकली आते हैं इंट्रामस्कुलर इंजेक्शंस, इंट्रावीनस इंजेक्शंस हो गए, आईवी इंजेक्शंस, आईएम इंजेक्शंस और सबक्यूटेनियस यानी जो स्किन की लेयर में दी जाती है। इन्हेलेशन में होता है आपका एरोसोल्स और जो नेबुलाइजर्स होते हैं वो इन्हेलेशन के लिए दी जाती हैं फॉर द अस्थमा या ब्रोंकाइटिस से रिलेटेड कोई भी अगर पेशेंट हो। ऑटिक यानी कि ईयर ड्रॉप्स जो कानों में दी जाती है ड्रॉप्स, कान की कोई भी दवाई उसको हम ऑटिक बोलते हैं। रेक्टल जो सपोजिटरीज वगैरह होती हैं, जो एनेमाज होते हैं, उनको हम as a rectal dosage form बोलते हैं। और वेजाइनल जो पेसरीज होती हैं उनको हम वेजाइनल Dosage Forms बोलते हैं। सो नेक्स्टली आता है आपका एक्सिपिएंट्स, यानी कि जो मैंने अभी एडिटिव्स के बारे में आपको बताया कि कैसे एडिटिव्स होते हैं, तो उसमें हम बेसिकली यहाँ पर बात करने वाले हैं about the excipients. So excipients क्या होते हैं? Major it is the colouring agents. Okay, sorry for the interruption. Colouring agents नाम से समझ में आ रहा है कि ऐसे पर्टिकुलर इंग्रेडिएंट्स जो भी हम कलर इम्पार्ट करने के लिए देते हैं, यानी कि अगर हमें किसी भी पर्टिकुलर Dosage Forms में कोई भी कलर देना है, सपोज इन द केस अगर हम बच्चों की दवाई बना रहे हैं, हम सिरप बना रहे हैं और उनको वो दिखने में अच्छी नहीं लग रही है तो वो नहीं पियेंगे। तो उस केस में आपने देखा होगा अपने भी टाइम पर कि जो भी बच्चे होते थे उनको पिंक कलर की दवाइयाँ बड़ी पसंद होती थी, या पिंक कलर की दवाई हम वो पीने को तैयार होते थे बिकॉज़ उनको दिखने में अच्छी लग रही है। ऐसे ही ऑरेंज कलर की दवाइयाँ उनको दी जाती थी, उसके साथ साथ वो कुछ स्वीटनिंग एजेंट्स भी उसमें ऐड कर देते थे और कुछ फ्लेवरिंग एजेंट, जैसे कि उसमें अगर हमें मैंगो का फ्लेवर आ रहा है और उसके साथ साथ अगर हमको ग्रेप्स का फ्लेवर आ रहा है तो उसमें वो चीज़ बहुत हेल्प करती थी कि जो पेशेंट कॉम्प्लियंस था वो इंक्रीज़ हो जाता था। So that was a very major action जो कि doctors या pharmacist उस टाइम पर प्ले करते थे कि वो एक्सिपिएंट्स यूज़ करते थे इस तरह की, ताकि किसी भी तरह से बच्चा जो है वो दवाई पी ले। सो, उसमें कलरिंग एजेंट्स हम लोग ऐड करते हैं फॉर द फॉर इफेक्टिंग या इफेक्टिव अपीयरेंस आ, किसी भी पर्टिकुलर Dosage Form का अगर हमें अपीयरेंस बढ़ाना है तो उसके लिए भी हम उसको यूज़ किया जाता है। कलरिंग एजेंट्स को डिफ्रेंशिएट करने के लिए भी यूज़ किया जाता है और पेशेंट कॉम्प्लियंस के लिए भी हम उसको यूज़ करते हैं। स्वीटनिंग एजेंट, जैसे कि मैंने पीछे बताया था कि स्वीटनिंग एजेंट हम यूज़ करते हैं ताकि किसी भी एक Dosage Form का हम लोग जो भी बिटर टेस्ट है उसको हम मास्क कर सकें, तो उसके ऊपर एक कोटिंग कर दी जाती है शुगर कोटिंग टाइप। ऐसे ही हम फ्लेवरिंग एजेंट की बात करें तो कोई भी ऐसी दवाई जिसमें कड़वाहट हो और उसको हम मास्क आउट करना चाहें तो उसके लिए हम फ्लेवरिंग एजेंट यूज़ करते हैं ताकि उस पर्टिकुलर में कोई ना कोई फ्लेवर आए। एंटीऑक्सीडेंट्स, सॉल्युबलाइजिंग एजेंट्स हम यूज़ कर सकते हैं ताकि दो या दो से ज़्यादा अगर आप उसमें ड्रग्स यूज़ कर रहे हो और आप उनको सॉल्युबलाइज करना चाहते हो एक दूसरे में, तो उनको सॉल्युबलाइज करने के लिए भी आप सॉल्युबलाइजिंग एजेंट यूज़ कर सकते हो। एंटीऑक्सीडेंट्स यूज़ कर सकते हो ताकि वो ऑक्सीडाइज ना हो, या फिर आप एंटीऑक्सीडेंट्स भी इसमें बेसिकली यूज़ कर सकते हो। प्रिजर्वेटिव्स हम यूज़ करते हैं for the preservation of the drug for a long time, तो आप लंबे टाइम तक उस पर्टिकुलर Dosage Form को प्रिजर्व रखने के लिए भी प्रिजर्वेटिव्स यूज़ कर सकते हो। थिकनिंग एजेंट आप यूज़ कर सकते हैं ताकि उस पर्टिकुलर में किसी भी तरह से थिकनेस आए। उस पर्टिकुलर Dosage Form को अगर आप थिक बनाना चाहते हो तो उसके लिए थिकनिंग एजेंट आप यूज़ कर सकते हो। सस्पेंडिंग एजेंट मेनली सस्पेंशंस में यूज़ किए जाते हैं ताकि आप उसमें एक तरह से एक हम सस्पेंशन की आपको अलग से डेफिनेशंस वगैरह सब दिखाई जाएगी इसमें, जिसमें आप सस्पेंडिंग एजेंट क्यों यूज़ करते हो बताया जाएगा। बेसिकली यहाँ पर आप अगर सस्पेंशंस की बात करो तो उसमें जो भी आपका सॉल्यूबल या सॉल्यूट या सॉल्वेंट्स होते हैं, उस सॉल्यूट को उस सॉल्वेंट के अंदर सस्पेंडेड फॉर्म में रखने के लिए भी हम सस्पेंडिंग एजेंट यहाँ पर यूज़ करते हैं। जैसे सस्पेंशंस होती हैं, जेलुसिल एम्पियस, इस तरह की दवाइयाँ होती हैं, तो जैसे ही आप उनको शेक करते हो तो वो इस फॉर्म में सस्पेंड हो जाते हैं सारे पार्टिकल्स, इसीलिए ये सस्पेंडिंग एजेंट्स यूज़ की जाती हैं। बाइंडिंग एजेंट्स, जैसे कि मैंने बताया था कि एक कोई भी दो या दो से ज़्यादा चीज़ों को जब हम बाइंड करते हैं, बाइंड करने के लिए फॉर्म उसमें ऐड करते हैं तो उसको हम बाइंडिंग एजेंट कहते हैं, जोड़ने के लिए। ऐसे ही यहाँ पे सॉल्वेंट्स की बात करें तो सॉल्वेंट्स यूज़ किए जाते हैं। बेसिकली जैसे हम आटा गूंदने के लिए पानी यूज़ करते हैं, ऐसे सॉल्वेंट्स यूज़ करते हैं। और सॉल्वेंट्स किसी पर्टिकुलर को लिक्विड फॉर्म में लाने के लिए या उसको जोड़ने के लिए, बाइंडर सबको जोड़ने के लिए, एक डो बनाने के लिए भी सॉल्वेंट्स यूज़ की जाती हैं। ल्यूब्रिकेंट्स बेसिकली एक ऐसा इंग्रेडिएंट है जिसको हम यूज़ करते हैं ताकि जो भी हम टैबलेट या जो भी हम बना रहे हैं वो उस मशीन में जाकर ना चिपके, मतलब उसकी जो चिपचिपी चीज़ जो होती है उसको एक ल्यूब्रिकेशन प्रोवाइड करने के लिए, उसको एक चिकनाहट प्रोवाइड करने के लिए भी हम लोग ल्यूब्रिकेंट यहाँ पे यूज़ करते हैं। और परफ्यूम्स यूज़ की जाती हैं ताकि जो भी अगर किसी Dosage Form में अगर स्मेल आ रही है, उसकी अच्छी फ्रेगरेंस नहीं है, तो उसको एक फ्रेगरेंस प्रोवाइड करवाने के लिए भी परफ्यूम्स यूज़ किए जाते हैं।
So these are all about excipients. Now this is the types of dosage forms, यानी कि कौन-कौन सी तरह की Dosage Forms होती हैं। So they are basically classified into two types, routes of administration and physical form. यानी कि जो अभी हमने पीछे एक पढ़ी थी स्लाइड में कि हम कौन सी रूट के थ्रू यानी किस रास्ते के थ्रू उसको एडमिनिस्टर करवा रहे हैं, तो that will be considered under route of administration, that will be considered as a route of administration. और किस फॉर्म में, यानी कि सॉलिड फॉर्म है वो, सेमी सॉलिड है, लिक्विड है या गैसियस है, उसको हम बोलेंगे as a physical form. So route of administration में जैसे हम पीछे भी पढ़ चुके हैं, oral, topical, rectal, parenteral, vaginal, inhaled, ophthalmic और ऑप्टिक, ये सारी हो जाएंगी आपकी रूट ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन के थ्रू जो दी जाती हैं Dosage Forms. और फिजिकल फॉर्म में आपकी सॉलिड, सेमी सॉलिड, लिक्विड और गैसियस, तो ये सारी हो जाएंगी आपकी फिजिकल फॉर्म के बेसिस पे। यानी कि एक तो हो गया कि आप किस ज़रिए, मतलब किस रास्ते के थ्रू दे रहे हो, उस रास्ते के आधार पे आपने जो Dosage Forms का नाम रख दिया। और एक हो गया कि वो उसकी फॉर्म क्या है, मतलब वो स्टेट, जैसे लिक्विड, गैसियस और सॉलिड स्टेट होती है, तो उस फॉर्म के आधार पे आपने उनका नाम रख दिया। तो ये कुछ ऐसी आपको यहाँ पर रूट ऑफ ड्रग डिलीवरी दिखाई जा रही है, जिसमें आप दोनों साइड से बता सकते हो कि वो कौन सी ब्लड के थ्रू दी जा रही हैं, टॉपिकली दी जा रही हैं या ट्रांसडर्मल दी जा रही हैं। तो जैसे आप इसमें देख सकते हो, इसमें फर्स्ट जो यहाँ पर दिखाई हुई है सबसे ऊपर, दैट इज़ अ सबलिंगुअल। ये जो है वो सबलिंगुअल है। एक बार मैं इसको फिर से, अ, रिपीट आउट कर लेती हूँ, जूम आउट कर देते हैं इसको। तो इसमें जो सबसे पहला यहाँ पर आपको पार्ट दिखाया जा रहा है that is a sublingual. So इसमें सबलिंगुअल जैसे दिखाया जा रहा है कि जीभ के नीचे रख के, यानी टंग के नीचे रखकर जो दवाई हम, अ, देते हैं उसको हम Dosage Form को बोलते हैं sublingual Dosage Form. Nextly intraocular, यानी कि जो आइज में दी जाती है ऑक्यूलर रीजन में, उसको हम बोल देंगे इंट्रा ऑक्यूलर। इंट्रा ओरल यहाँ पर दिखा है, इंट्राट्रैकियल, ट्रैकिया रीजन में, यूरिनरी ट्रैक रीजन में, mucous membrane, reproductive tract, rectal, pulmonary inhalation, intranasal. So ये सब जो है ये रूट्स ऑफ ड्रग डिलीवरी हैं, जो कि आप बेसिकली आगे भी पढ़ेंगे कि कौन सी ड्रग कहाँ पर दी जाती है और किस रूट के थ्रू दी जाती है और उनका क्या नाम है। जैसे कि हम पेरेंटल पढ़ चुके हैं, पेरेंटल ब्लड में दी जाती है आईवी और आईए के थ्रू। सो ये कुछ ऐसी हम लोगों ने दवाई के नाम लिखे हैं यहाँ पर जो कि उसकी रूट पर आधार करते हैं, यानी कि वो किस रूट के थ्रू दी जाती हैं और उनके क्या फॉर्म्स हैं वो अभी हम आगे पढ़ेंगे कि वो ओरल फॉर्म है या फिर वो, अ, सॉरी सॉलिड फॉर्म है, सेमी सॉलिड है, सस्पेंशंस हैं, गैशियस फॉर्म है तो वो इनहेलर्स है कि एरोसॉल्स है, तो वो सब कुछ अभी हम नेक्स्ट वीडियो में इसमें पढ़ेंगे।
So much for watching the video. Do like, share and subscribe my channel NET Pharma for more videos, and please watch the full video for the important topics. Thank, thank.